देखिए, इंग्लिश लैंग्वेज में और लिटरेचर में एक शब्द का प्रयोग होता है सिंडेटन, मतलब एक ग्रामरली शब्द है सिंडेटन। तो इस वीडियो में सिंडेटन किसको बोलते हैं जानेंगे, एग्जाम्पल से अच्छी तरह से समझेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Welcome to English Educare Desk, आपका English Educare Desk पे स्वागत है। क्या है यह सिंडेटन? देखिए, सिंडेटन जो है एक literary device है या literary term है, एक टर्मोलॉजी है, English literature में यूज़ होता है, आम बोलचाल में यूज़ करते हैं हम, स्पीकिंग में होता है, राइटिंग में होता है। एक फिगर ऑफ स्पीच है, फिगरेटिव लैंग्वेज है। चलिए आगे हम इसका टर्म definition देख लेते हैं कि सिंडेटन कहाँ से लिया गया है। देखिए, जो शब्द सिंडेटन है ये ग्रीक शब्द से आया है, संडेन से। संडेन जो है एक वर्ब है, ग्रीक वर्ब है, जिसका मतलब होता है टू बाइंड टुगेदर, एक साथ मिला देना। तो कुल मिलाकर के आप यह समझिए कि बाइंडिंग द सेंटेंसेस और phrases together using one or more conjunctions is called syndeton. एक या एक से ज़्यादा कंजक्शन यूज़ करके जब हम एक सेंटेंस को दूसरे सेंटेंस से या एक फ्रेज को दूसरे फ्रेज से जोड़ देते हैं उसको हम सिंडेटन बोलते हैं। अब कंजक्शन क्या होता है? देखिए, कंजक्शन जो है ऐसे वर्ड्स को बोलते हैं जो एक सेंटेंस को दूसरे सेंटेंस से कनेक्ट करता है। तो सेम वही चीज़ सिंडेटन है। कंजक्शन कौन कौन सा है? जैसे कि एंड है, और है, बट है, फॉर है, नॉर है, सो है, यट है, ईटीसी। तो ये सारे के सारे कंजक्शन हैं। तो हम सिंडेटन को कंजक्शन भी बोल सकते हैं अगर इस प्रकार से अगर देखें तो। तो हम English literature में सिंडेटन का प्रयोग होता है सेम कंजक्शन के ही तरह से। अब इसको एग्जाम्पल से समझते हैं, फिर अच्छी तरह से हमको समझ में आ जाएगा। एक एग्जाम्पल है कि he eats and drinks and sleeps, ये सिंडेटन है क्योंकि यहाँ पर कंजक्शन का प्रयोग हुआ है एंड का। और अगर हम इसी को अगर बोलें कि he eats comma drinks comma sleeps, तो ये असिंडेटन कहलाएगा। असिंडेटन का मतलब होता है omission of conjunctions from the sentences. तो अगर हम कंजक्शन को छोड़ देते हैं सेंटेंसेस से तो वो असिंडेटन कहलाएगा, और छोड़ने के बाद उसकी जगह पर हम कॉमा रिप्लेस कर दें तो वो असिंडेटन कहलाएगा। मतलब सिंडेटन का अपोजिट है असिंडेटन। ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। चलिए हम इसको लिटरेचर में समझते हैं। देखिए, आम बोलचाल में लिटरेचर में प्रयोग होता है इसका, मूवीज, ड्रामाज में, फिल्मों में, प्रोज में, पोएट्री में सिंडेटन का प्रयोग करते हैं। एग्जाम्पल देखिए एक लिटरेचर में, फिर अच्छी तरह से समझ में आ गया। एक नॉवेल है वुदरिंग हाइट्स, एमिली ब्रोंटे के द्वारा लिखा गया था। यहाँ पर सिंडेटन का यूज़ हुआ है कि if all else perished and he remained, and यहाँ पर यूज़ हुआ है, कॉमा लगाने के बाद एंड यूज़ हुआ है। I should still continue to be and if all else remained and he were तो इस तरह से आप देखिए यहाँ पर एंड का प्रयोग किया गया है सिंडेटन का, मतलब कंजक्शन का। तो कंजक्शन का प्रयोग करके यहाँ पर बत-, बनाया गया है, तो इसको हम सिंडेटन बोलते हैं या कंजक्शन बोलते हैं। तो ये कनेक्ट कर रहा है एक सेंटेंस को दूसरे सेंटेंस से, एक फ्रेज को दूसरे फ्रेज से। ठीक है, तो उम्मीद है आपने सिंडेटन को इंग्लिश और हिंदी में एग्जाम्पल के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है। Thanks for watching English Educare desk.